नमस्कार दोस्तों आप सभी के स्टडी फॉर यूपेसी पीसे से में स्वागत है आज तारीख है 26 जुलाई 2024 इस वी और आज का न्यूज पेपर आर्टिकल डिसेशन का ये वीडियो होगा लेकिन आज हम लोग मुख्य रूप से एकनॉमिक सर्वे को परने वाले हैं डीटेल में परहेंगे, पॉइंट वाइज परहेंगे दो-तीन अलग-अलग वेबसाइट से अलग-अलग पॉइंट सुठा कर मैंने डाले हैं और जो सवाल आप से पूछा जाता है, उसको समझने की कोसिस करेंगे एकनॉमिक सर्वे के क्या ये लास्ट वीडियो होगा, नहीं नहीं ये पहला वीडियो होगा, आने वाले समय में एकनॉमिक सर्वे का एक अलग से हम लोग डीटेल वीडियो भी करेंगे आज के newspaper decision में दो बड़े topic हैं एक economic survey है और एक ये topic है जिसमें बहुत ही बड़ा फैसला आया है सुप्रीम कोट का कि राज्यों को मिंडल्स लैंड के आधार पर tax वसूले का अधिकार दिया गया है central government ने कहीं ने कहीं इसमें संसोधन करने कोशिस की थी ग्योंकि सही नहीं था सुप्रीम कोट ने इसमें फैसला सुनाया कि राज्यों को ये अधिकार होगा कि वो मिंडल्स वाले लैंड पर अपना tax वसूली कर सकते हैं इसको भी हम लोग देखेंगे दो बड़े news है इन दोनो पहले ही वीडियो बंद कर दीजे आपके लिए मैंने पहले ही कह दिया एकॉनमिक सर्वे चटकार वाला टॉपिक नहीं होता है मसाले धार नहीं होता है काफी कठीन होता है उसको समझना टर्मिनलोजी आएगा मुझे समय लेगा एक्स्प्लेइन करने में मैं ये रिस्क ले इंपोर्टेंट टॉपिक है और पीटी में भी आपसे स्टेट्मेंट बनाकर पूछा जा सकता है 1957 का एक्ट जो है उसी के बारे हम पूछा जा सकता है कौन सा एक्ट था भई मिंडल्स और मिंडल्स डिवलप्मेंट एंड रिगलेशन एक्ट 1957 नहरो जी के समय पारित किया इसको भी हम लोग देखेंगे आज डीटेल में तो दोनों टॉपिक डीटेल होगा और दो ही आज सबसे बड़ा टॉपिक ही होगा मुख्य रूप से एकॉनमिक सर्वे इसलिए किसी और न्यूज को मैंने सामिल नहीं किया है चले शुरू करते हैं देखते हैं कि क्या है एक प्रिजाम को लेकर एक अपडेट आया है कल भी BPSC के चेर्मेन ने प्रेस कॉनफरेंस किया मातर सौ सीटों की उनके पास में अभी तक वैकेंसी आप आई है क्यों नहीं आई है आरक्षन के कारण से रोश्टर ही नहीं बन पा रहा है जिन विभागों के पास में 5 सीट, 6 सी सीट थे उन सभी ने अपना अपना वैकेंसी BPSC को भेज दिया लेकिन जैसे 100 सीट, SDM के बड़े अस्तरप सीटे होती हैं, D.Y.S.P की बहुत ज़्यादा सीटे होती हैं और भी कई सारे से विभाग है जिनमें काफी ज़्यादा सीटे होती हैं उन सभी ने अपना रोश्ट तर तियार होगा तब जाके वो आयोग को भेजेंगे, तो कल आयोग के चेयरमेन ने बोला है कि हमारे पास भी विगयाक्ति नहीं आई है, जब आएगी तो हम उसको लेकर एक्जाम कंड़क्ट करवाने की कोसिस करेंगे, उमीद कम है कि 30 सेप्टेंबर को एक्जाम होगा, लेकिन एक्जाम तो होगा ही, ये तो तैही है, ज्यादा ज्यादा 30 अक्टूबर जाएगा, नहीं तो ठीक है भी, नॉम्बर में पहले सब ताहम होगा, होगा तो जरूर ही और टॉपिक तो पूछे ही जाएंगे, तो पढ़ते रहिए, तियारी करते रहिए, 30 नहीं होना चेक, एक ही आएगा, तो हमें एक ही सीट से मतलब है, ये सब कहने की बाते होती है, पीटी का कटफ आसमान चुएगा, मेंस का कटफ भी आसमान चुएगा, तो वहाँ पर कमपटिशन बहुत ज़्यादा हो जाता है, और सामाने स्टेट पे सीएस वाले बच्चे इसमें राष्ट पती के विना पर जारी किया जाता है, UPSC ने इस बार खेला किया कि प्रधान मंत्री की तरफ से वित मंत्री महोदे के द्वारा बजट को संसद पस्तुत किया जाता है, ये स्टेटमेंट डाल दिया था, उसने, UPSC PT का सवाल है, पहले वाले लाइन से, ठी आर्थिक पर दरसन भविस्ट की संभावनाओं के व्यापक दिश्टिकोन प्रस्तूत करता है, आर्थिक सर्वेक्षर में दरसल में होता क्या है, एकॉनमिक सर्वे में तीन चीजे होती है, पहला होता है कि भविस्ट में हम क्या क्या करने वाले हैं, कौन-कौन सी कठनाई जो year है इसमें हम क्या-क्या target लेकर चल रहे हैं यानि कि एक economic year पहले एक economic year अभी और एक economic year आगे इन तीनों का लेखा जोखा मुण रूप से होता है भविश्य की कुछ बाते होती हैं जिसको आपको मेंस एक्जामनेशन में answer rating में इंक्लूड करना परेगा कि हमने ये लक्ष रखा है हमने ये प्राप्त किया है हमारे सामने ये कर्षिनाई है जैसे निर्मला सितार अमन जी ने जो सदन में जो सदन में जो अलग अलग प्रेटफॉर्म बाचीत इसको लेकर चल रही उस बाचीत का भीसा बना कीजिए देखा कीजिए परहा की है इनिक्वालिटी को और समानता को सबसे पहले अस्थान पर रखा है दूसरा पोवर्टी अभी भी समस्या बनी हुई है तीसरा जॉबलिस ग्रोथ कर रहे हैं चौथा उन्होंने एक चीज बता है कि AI या टेक्नलोजी परिवर्तन के कारण से भी जॉब जा रहा है पांचवा दिनों में भारती अर्थवेस्था गस्मक्ष कौन कौन से चुनोतियां देखी गई है आपके हिसाब से आपके अनुसार से आपके मतों का अनुसार से उसका क्या-क्या समधान हो सकता है तो वहाँ पर अगर आप चुनोतियां बताते हैं तो एक चुनोती बताने बाले वो तीस मार्क आएंगे जो हवा हवाई बाते करेंगे एक आप होंगे जो बताएंगे कि क्या रहा हूं कि एकोनोमिक सर्वे इसलिए बेहत आवश्चक होता है आपके मेंस इकोनोमिक से कम सवाल आते हैं इसलिए आप ओवर व्यू लीजिए फिर वी मैं आपको एक और वीडियो प्रोवाइड करवाऊंगा लेकिन जिनको यूपीसी देना है वो तो काफी टीप में जाकर पढ़ेंगे परिचे क्या होता है देखिए आर्थिक सर्वेक्षान अर्थव्यस्था के स्थिति की समिक्षा करने के लिए केंद्रिय बजट से पहले सरकार को दौर प्रस्तूत किया जाने वाले एक वार्सिक दस्तावेज है दस्तावेज है जिसमें भारत सरकार की देखरेक में वितमंत्राल में आर्थिक कार विभाग इस विभाग का नाम ध्यान में रखेगा पीटी के लिए इंपोर्टेंट है कि आर्थिक प्रभाग द्वारा तियार किया जाता है इसे केंद्रे वितमंत्री द्वारा संसत के दोनों सदनों पेस किया जाता है किसके प्रधानमंत्री के द्वारा, एकॉनिक एडवाईजर के द्वारा, केंद्रे बितमंत्री के द्वारा, पीटी के फैक्ट दिख रहा है आपको, तो केंद्रे बितमंत्री के द्वारा किया जाता है। वर्तमान का और अगला, इन तीनों की हम लोग बाचीत करते हैं इसमें, एतिहासिक संदर, पहली वार 1950-51 प्रस्तुत किया गया था, यह बजर दस्ताबेज का ही इससा होता था पहले यह 1964 में से एक अलग खंड बना दिया गया था, इतना ध्यान में जरूर रखेगा, 1950-51 में पहली वार पेस किया गया था, 17-23-24 कि आर्थिक सर्विक्चंग से मुस्क मुखि निसकर्स क्या है, तो अर्थवियस था कि वर्तमान इस्थिती के बारे में क्या-क्या कहा गया, यहां से फैक्ट देखेगा, यह जो परसेंटेज आपको दिख रहे हैं छोटे-छोटे, यह विवितवर्थ 24 की चार तिमाहियों में से तीन में 8% के आकरे को पार कर गई है, यानि कि हमारी जो एकॉनमी है, उसका रियल GDP का जो ग्रोथ है, वो काफी अच्छा है, और सही दिसा में हमारी बृध्धी है, ध्यान से देखेगा, कॉंसेप्ट पर ध्यान दीजिए, ग्रोथ की बात कर रहे हैं हम लोग, ना कि डिवलप्मेंट की, इसलिए जो दूसरा पक्ष आप देखते हैं कि भारते एकॉनमी के सामने चैलेंजेज, उसमें जो इनिक्वालिटी आपको दिखता है, और समानता दिखता है, चाहे गरीबी दिखता है, चाहे जॉबलेस एक इकॉनमी दिखती है, ये क्यों दिखता है, क्योंकि हम ग्रोथ कर रहे हैं, डिवलप्मेंट में अभी हम थोरे से पीछे हैं, ठीक है, दोनों पक्षों को मैं साथ मले कर चलूँगा, ताकि आप किलियर व्यू रखें, खुद्रा मुद्रा एस्पिती, मुद्रा एस्पिती हो जाएगा, है ना, खुद्रा मुद्रा एस्पिती, वित्रवर्फ दोयरताईस में 6.27% से घटकर, 24.54% हो गई है, चालू खाता घाता, जो हम विदेश से खरीते बेशते हैं, तो हमारा घाता होता है, ना, चालू खाता, पूजी खाता, तो चालू खाता, घाता, करेंट एकान डेफिसेट, वित्रवर्फ दोयरताईस में 2% से बढ़कर, 24 में GDP का 0.27% हो गया है, कर राजसों की बात करें, यहां से BPSC ने सवाल पूछा था, प्रत्यक्ष करों ने कुल कर राजसों का 55% योगदान दिया है, जबकि और प्रत्यक्ष करों ने 45% का योगदान दिय है, जो सरकार के उपर में बारवार आरोप लगते हैं, कि आप डायरेक्ट टेक्सेशन हद से ज़्यादा कर रहे हैं, तो वहां पर आपको समझ में आ रहा है, क्यों हो यह आरोप लगता है, क्योंकि भारत में अब डायरेक्ट टेक्स का जो हिस्सा है, टोटल राजसों में, वो 55% हो गया है और जो indirect tax का हिस्सा है वो कितना है 45% हो गया है ये चीज़ समझ में आगया आपको आपसे यही statement बना कर पूछा जा सकता है कि भारती अर्थ विवस्था में कर राजस्तों में indirect taxes की और प्रतेक्ष करो के हिस्सेदारी जो है वो बर गई है और वो बर कर 55% हो देखते हैं तो ध्यान में रखिएगा हमारे economy में जो direct आप टेक्स देते हैं जैसे नौकरी पेसा वाले देते हैं उनकी संख्यां भी भी जादा है वैल्यू के हिसाब से वॉल्यूम के हिसाब से देखेंगे तो पूजीगत वे सरकार ने पूजीगत वे में उत्तरोतर ब्र जिससे देश के लोगों के अंदर कुपोशन कम हो सके अब आपको दिख रहा है कि भारत को 81.4 करोर लोगों को हमारी अगर 140 करोर की जनसंख्या है बंधूँ तो इसका आप कर लीजे कितना परसेंट हो गया यह उतने करोर भारतीयों को भारत सरकार को अन्न देना पर रहा है यह economic survey में ही बताया गया है मौदरिक प्रबंधन और वित्तिय मध्यस्ता इस्थिरता के मुख्य सब्द मौदरिक नीती जो monetary policy होती RBI ने पूरे वितबर 24 में सारे 6% पर इस्थित नीती रेपो रेट बनाए रखा है जो policy वाला रेपो रेट होता है वो अभी भी कितना पर हुआ है तो सारे 6% बना हुआ है और पूरे economy के एर में एक भी भार इसको RBI ने चेंज नहीं किया पहिनाम सुरूप अपरेल 22 से जून 24 तक कोर मुद्राइस पितीम लगए 4% गिरावट आई है रिन के ब्रधी अनसुचित वानी जीग बैंक द्वारा रिन वितरन एक सो तीन लाख करोर का रिन बाटा है भारती बैंकों ने पिछले साल में क्या ही सही है बिलकुल सही चीज है ये क्यों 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 कि जो रिन होता है वो बैंकों की कमाई का सबसे बड़ा साधन होता है जो आप बैंकों पैसा जमा करते हैं वो बैंक की लाइबिलिटी होती है व उस पर बैंक को पैसा देना परता है आपको ब्याज करूप में जबकि जो बैंक रिन बांटती है वो क्या है उसका तो उसी सो उसका इंकम होता है क्योंकि इस पर आप ब्याज देते हैं बैंक को ये मैं क्या बोल रहा हूँ UPSC 2020 PT का सवाल बोल रहा हूँ जिसमें पूछा गया था कि बैंक जो होते हैं उनकी जो लाइबिलिटी होती वो क्या होता है इसी प्रकार से कुछ एक सवाल पूछा गया था आप देखिएगा वर्ल लाइनर सवाल है लेकिन यहीं से बेसिक कॉंसिप्ट से उठाया गया था बैंकिंग शेतर सकल और निवल गैर निस्पादित परिसंपतियां कई वरसों के नीचले अस्तर पर हैं बैंक परिसंपति गुनबत्ता में सुधार हुआ है एनपिये जो है नौन पर्फॉर्मिंग एसेट्स गैर निस्पादन परिसंपतियां यह अपने नीचले अस्तर प सही ढंग से अभी वर्तमान में तो चलती हुई प्रतीत हो रही है according to economic survey 2023-24 RBI की जून 2024 की वित्य सिर्ता रिपोर्ट जो financial stability report किसके द्वारा जारी किया जाता है तो रिजर बैंक आफ इंडिया के द्वारा जारी किया जाता है कि डेटा से पता चलता है कि SCB जो से dual commercial bank कहोते हैं उनकी बात कर रहा है परिसंपती गुनबता में सुधार हुआ है SCB का मतलब SBI PNB ये सारे के सारे हो गए आपके सकल गैर निस्पादित परिसंपतियां gross NPA अनुपात मार्च 2024 में घटकर 28% हो गया है जो 12 होरसों का नीचलासता है और ये सांदार काम का उधारन हो गया कि भारस सरकार ने बहुती अथक परिस्रम के परसाद से आपको पता होगा कि 2018 इस भी भारस सरकार ने बैंकों का re-capitalization किया बैंकों के स्थिती इतनी बदतर हो गई थी कि बैंकों को रिन नहीं दे पा रहे थे लोगों को इतनी ज़्यादा ओन पिये की स्थिती बन गई थी उसके साथ नपिये क्यों बना था क्योंकि रिन वापस नहीं आ रहे थे उसके पसाद भारा सरकार ने एक और काम किया आपसे यही सवाल पूछाए सकते हाल के दिनों भारतिय बैंकों NPA के समस्या कम होई है इसके पीछे नेत कारणों को आप बताईए कौन से स्टेप भारा सरकार ने उठाए थे इसमें एक हो गया री कैप्टर लाइसन भारा सरकार ने किया था 2018 में जिसे पुनह पूजी करन किया था बैंकों को 80,000,90,000 करोर रुपे दिये थी भारा सरकार ने खर्चा करने के लिए दूसरा बैंकों को क्या किया गया तो जोडा गया आपने देखा होगा विले किया गया डेना बैंक, इलहाबाद बैंक, केनड़ा बैंक इन सब का विले करके भारत बरे बरे बैंक अब बनाए गए है पहले जो बहुत सारे बैंक थे उन सब को कम किया गया है और अब आपको बरे बैंक दिखेंगे क्योंकि सारे बैंकों का विले कर दिया गया एक जगह कर दिया गया इसलिए जो है इसी जो को आप देख सकते हो उस शम्ता संहीता जिससे पिछली बार BPSC PT में सवाल पूछा गया था इनसॉलबेंसी बैंकरपसी कोड जो है IBC ये सवाल पूछा गया था BPSC में स्टेट वर्न रोना कर IBC के बारे में दोहरे बैलेंस सीट तुलन पत्र की समस्या के लिए प्रभावी समधान के रुपे मानिता दी गई है इसको क्या कहा जाता है ट्विन बैलेंस सीट प्राबलम अब ये क्या होता है जैसे बैंक का नाम है A इसने रिन दिया B नामक बैपारी को बैंक के भी जो B नामक बैपारी है ये डिफॉल्ट घोसित हो गया डिफॉल्ट का मतलब हम अब रिन चुका नहीं पाएंगे इसका तो बैलेंस सीट बिगरा ही साथ बैंक का भी बैलेंस सीट बिगर गया यानि कि इसके कारण सी भी गया और बैंक के कारण से बैपारी भी गया दोनों एक दूसरे में फसकर रह जाती इसको ट्विन बैलेंस सीट प्रॉबलम कहा जाता है इसमें भी कमी देखी गई है क्योंकि IBC के माध्यम से हम नीलाम होने वाले चीयों को बैंक करप्ट होने वाले संस्थाओं को हम क्या कर रहे हैं तो उसका समधान ढूंड रहे हैं और ये सांदार काम हो रहा है पिछले वर्स आठ मार्च दोहर चौबीस तक 13.9 लाक करो रुपे के मुले वाले 13.394 कोर्पेट देंदारों का निप्टान किया गया है 13.9 लाक रुपेया उन संस्थाओं से निकाले गए हैं जो बैंक करप्ट हो गए थे जिन्होंने खुद को दिवाला घोसित किया था तो दिवाला जो संहीता है उसके माध्यम समधान निकाल कर 31.394 कोर्पेट देंदार जिन्होंने पैसा लगाया था उनके मामलों का निप्टान किया गया आप भॉल्यम में इसका देख रहे हैं क्या कितना बरा है ट्विन बैलेंस सीट समस्या भारी करज में डूबे निगमों और बैंकों को संदर्वित करती है और सो धिरिनों के बहुत सतले दबे हुए जिससे आर्थी विकास बाधा उत्पन होती है दुस्षक्र बन जाती है यह सारत मैंना आपको बोल कर ही समझा दिया पूजी बाजार की अब लोग बात करते हैं कॉर्पेट से यह यह सब चीजे हो गई पूजी बाजार ने वित्वबर्ष 223 में नीजी और सावनी कॉर्पेट्स के सकल अस्थाई पूजी निर्वान का लगवां 29% 10 लाग करोड़ पे का पूजी निर्वान का काम पूजी बाजार ने किया है भारत सबसे तेजी से बरने वाले बीमा बजारों में फसे एक बनने की कुर अगर सर है वैस्वी के स्थर पर दूसरा सबसे बरा माइक्रो फाइनेंस का छहत्र है माइक्रो फाइनेस मतलब छोटे लोन छोटे सहायत हाई इसको माइक्रो फाइन Awesome कहा जाता है बीमा तो आप लोग जानते ही होंगे तब एक सवाल मेरा सुन लीजिए और जरा दिमाग पर जोड डालिए बीमा छेतर में कितने FDI की अनुमती है अब एक्जाम में देदेगा 50%, 75%, 100% वहां पर आप उपर देखेंगे उस से अच्छा है भी मोईल में सर्ज कीजिए देखें कितना FDI की अनुमती बीमा छेतर में दिया गया है अब मोदी जी आए है तब से दिया गया है, पहले बहुत कम दिया गया था LIC की मॉनोपॉली थी, अभी भी LIC की मतलब ही लोग बीमा समझते है दुनिया की सबसे बड़ी बीमा कंपनी में से एक है LIC, यह आपको पता होना चाहिए कीमत और मुद्रास्पिती नियंतरन में मुद्रास्पिती करू जान, वितबर दोयर 24 में 29 राज्यो, केंसासी प्रदेसों, मुद्रास्पिती 6% से कम की दर्ज की गई है वितबर दोयर 24 में कोर सेवाओं के मुद्रास्पिती 9 रसों के निचले अस्तर पर आ गई है कोर सेवा यानि की जो आठ सेक्टर है, कोर उनकी बात कर रहा है वितबर दोयर 23 में खाद मुद्रास्पिती 6.6% जबरकर, वितबर दोयर 24 से 7.5% हो गया है एलपीजी पेट्रोल धीजल की कीमतों कटाथी से खुद्रा इंधन मुद्रास्पिती को अपक्षाक्रित कम रखने में मदद मिली है ऐसा कहना है एकॉनमिक सर्वे का लेकिन एक चीज डाउट है एकॉनमिक सर्वे के बारे में कई सारे जो आर्थिक एक्सपर्ट हैं वो ये कह रहे हैं कि भारत सरकार ने बहुती गलत तथे भी इसमें पेस किये हैं जैसे महंगाई को लेकर भारत सरकार ने गलत तथे को पेस किया है खादर मुद्राइस्पिती वर्तमान में जितना ज़्यादा है अभी जब मैं आपको इबीरियो पर हा रहा हूँ आपको चीजे खाने पीने की सबजियां और बांकिचे महंगी दिखेंगे मार्केट में तो खादे मुद्राइस्पिती वरतमान में दाल हो गया या कोई भी आइटम उठा लेजे खाने का वो महंगा ही लगेगा आपको और अगर महंगा नहीं लग रहा तो आपके बहुत बड़े रईस हैं या तो आपने जीवाने का भी पहले खरीदारी नहीं की है है ना तो महंगा लगेगा तो या ने की जो एक्सपर्ट है वो ये कह रहे हैं कि वरतमान में भारत की जो मुद्रायस्पिती खादे में वो पिछले दस बारा साल हم सब जाता है मुद्रायस्पिती अभी वरतमान में देखी जा रही है इसका जिकर एकॉनमी में नहीं किया गया एकॉनमीक सर्वे में ये भी बताया गया है देखे यहां पर एक चीज तो बोला ही गया एक है कि 22.23 में मुद्राइस्पिती 6.6% बरका 24 में 7.5% हो गई है खादे मुद्राइस्पिती लेकिन अनमान है कि इससे भी जादा है वर्तवान में भविस्टी के अनमान आर्बिया निवितवर 25 में मुद्राइस्पिती को सारे 4% और 26 में 4.1% तक गिराने का अनमान लगाया है गंदे PCS वाले यहां से सवाल बनाएंगे और फिर कोई कर नहीं पाएगा क्योंकि इतना डीप याद नहीं रहता जरूर याद रखेगा RBI का है ये लक्ष तो RBI कोई चीज बोलती है नीति आयो कोई चीज बोलती है तो हाँ पर रुख कर उसको सुनना चाहिए देखना चाहिए कि क्या बोल रहा है 341 अनलब एक बिलियन अमेरिकी डॉलर का हो गया जिसमें IT सॉफ्ट वियर और अन्य वेबसाइक सिवाओं का सबसे बरा योगदान है सर्विस सेक्टर का जो हमारा एक्सपोर्ट है ये हमारा काफी ज़्यादा बरहा है लगभग में 5% से बढ़ गया है 341 अनलब एक बिलियन अमेरिकी डॉलर तक का हो गया सर्विस सेक्टर एक्सपोर्ट में क्या-क्या आएगा तो टर्सरी सेक्टर में क्या-क्या आता है IT इंडस्टी आ गया या फिर BPO कॉल सेंटर आ गया या तो परेटरन आ गया ये सब सर्वीस एक्सपोर्ट में होता है और भी जैसे टीचिंग का उद्योग आप ले लीजे कोई भी आप चीज ये जिसमें सर्वीस आपको मिलता है वो सब के सब सर्वीस सेक्टर में ही आते हैं प्रेशन भारत दोयरता इसमें कुल 120 बिलियन अमेर्की डॉलर के प्रेशन के साथ सिर्श वैस्वी प्राप्त करता बना हुआ यानि कि बाहर से कम हुआ पूत जो हैं बिहार सरकार खे ओए 120 बिलियन डॉलर भारत में भेज रहे हैं दुनिया में सरवाधिक रूप से हम प्रेशन भाहर से पैसा रिमेंसे जो प्राप्त कर रहा हैं वो दुनिया में सरवाधिक है हम से उपर कोई नहीं है इसका ये भी मतलब है कि भारत में प्रतिभासाली लोगों को रोजगार नहीं मिल पाता है फिर वो लोग ब्रिटेन, अमेरिका, कनाडा और यूरोप और यूएई और अरेवियन देशों में रहते हैं वहां कमाते हैं वहां से पैसा भेजते हैं इसका ये भी मतलब है दोनों मतलब है इसका ठीक है बाहरीन, मार्च दोयर 24 तक भाहरत का बाहरीन जीडिपी अनपात का 8,97% हो गया है वेरी वेरी इंपॉर्टर इन जरूर याद रखेगा लोजिस्टिक प्रदर्शन, लोजिस्टिक का मतलब टांसपोर्ट, आधान प्रदान, फैक्टरी से कोई समान निकला तो आप तक पहुंचा है तो बीचे पूरा लोजिस्टिक का ही चेन होता है विस्व बैंक लॉइस्टिक सूचकांक में विस्व बैंक लॉइस्टिक सूचकांक कौन जारी करता है तो विस्व बैंक जारी करता है भारत की रैंक दोयर 14 हमें 44 अस्थान से बरकर तो 38 में अस्थान पहुंच गई है पिछले 10 सालों में हम कितने अस्थान तक आ गए 6 रैंक हमने कम कर लिया सावासी मिलनी चाहिए तो 38 में अस्थान पहुंच गए क्या ये और अच्छा नहीं होना चाहिए बिल्कुल अच्छा होना चाहिए था परेटन को लेकर रैंकिंग कौन जारी करता है तो वर्ल्ड एकॉनमिक फोरम जारी करता है लोजिस्टिक को लेकर वर्ल्ड बैंक जारी करता है फाइनेंसल इस्टैबलिटी को लेकर आर्बिया जारी करता है रिपोर्ट सारे रिपोर्ट के भी आप पुर्णा चाहिए पता होना चाहिए भई ये तो सवाल पूछा जाता है मेंस में आपका नीती आयो कभी एक लोजिस्टिक रैंकिंग आता है ति नीती आयो को लोजिस्टिक रैंकिंग से बीपी एसी ने मेंस वे सवाल पूछी लिया सौट एंसर में कि बताओ गुरू क्या होता है क्या रहा परदर संकिन-किन मानकों पर जारी किया जाता है अभी बचवा सब तो परहाई नहीं कभी तू कहां से याद रहेगा नीतिया एक लोजिस्टिक रेंगिंग क्या होता है मैं परहाऊं तू परहेंगे रही देखिए अगला क्या है परेटन में क्या रहा विश्व परेटन में प्राप्तियों भारत की हिस्सेदारी 22 में 1.38% पर को 22 में 1.58% हो गया अब ये क्या है दुनिया भर में परेटन में अगर 100 रुपईय का कारुबार हुआ है तो 10 रुपईया भारत को मिला है दुनिया भर में 6 तरफल की हिसाब से कौन से नमबर के देश से हम परेटन में हमारी इतनी कम हिसेदारी क्यों है अभी भी हम परेटन में काम नहीं कर पाए है हाँ लेकिन ग्रोथ जरूर हुआ है भारत परेटकों की संख्या माने में ग्रोथ देखी गई है तरफल की सेंटर गोवर्मेंट इस्टेट गोवर्मेंट और प्राइवेट सेक्टर इन तीनों को साथ हमें मिलकर काम करना परेगा तब जाके हम सेवन परसेंट प्लस की रननीती को प्राप्त कर सकते हैं सेवन परसेंट प्लस की रननीती क्या है कि भारत की विकास को हमेशा साथ परसेंट जादा रखना है हमारे ग्रोथ को जादा रखना है विकास की रननीती है ये मुखे फोकस छितर अब यहां पर देखे जरा ध्यान से यही वो सेक्टर है जहां से सवाल पूछे जाते है मेंस में और मेंस में आप यही लिखेंगे सबस्यादा फोकस से तर कौन कौन से है कौसल और रोजगार सिर्जन भारत सरकार ने बताया है मोए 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 नहीं हो रहा है आपको पता होना चाहिए कि देश में करीम में अभी 30 लाख पद सरकारी अजेंसियों, सरकारी पदों में खाली है, रिक्तियां है कितना 30 लाख पद रिक्ति है भारत सरकार राजियों को मिला कर करीम में रोजगार सिर्जित करने के लिए भारसरकार को अलग-अलग नए प्रदों का भी सिर्जन करना चाहिए जो कि नहीं किया जाता है इसलिए भारसरकार को बोला जा रहा है कि भाई साथ आप जो समझ रहें कि सारा का सारा प्राइबेट सेक्टर ही रोजगार देगा ऐसा नहीं होता है आपने कब सुना था कि लास्ट टाइम मास अस्तर पर सेंटरल भरती के लिए कोई नोटिपिकेसन आया हो हाल फिल हाल मैं ससी बगरक आया है तो ये चीजे भारत सरकार को अब अन्वाब हो रहा है अब वो फील कर इसलिए उसने पहला प्राइब किसको रखा है कौसल और रोजगार स्किल भी देना परेगा ऐसा भी नहीं हो सकता है कि केवल सरकार ही आपको रोजगार दे मैं आपसे पूछ रहा हूँ जो भी ये वीडियो देख रहे हैं आपसे पूछ रहा हूँ आपको सबसे पहली आपके ये स्किल नहीं होता है स्किल में आप ढालेंगे कि कम्प्यूटर को ये स्किल किया है आपने आपको टाइपिंग आती है एरिटिंग आती है MS Word, Excel पर काम करना आता है या SEO का काम कर सकते है सर्च इंजन आप्टिमाईजर का स्किल की तलास है मार्केट में डिगरी वा इतने वर्स हों में एजुकेशन सिस्टम बदलना नहीं चाहिए था क्या सिम्पल B.A.M.A. के साथ में कोई एक स्किल का कोर्स नहीं होना चाहिए था भारत में होना चाहिए था जो नई एजुकेशन पॉलिसी में ढाला गया है तो आप किसके सिकार है तो पुरा नई क्या बोलती है कि युवा हमारे जॉब के लाइक नहीं है भारा सरकारन एकॉनमिक सर्वें बोला है कि 50% से ज्यादा युवा जो है वो जॉब के लाइक नहीं है क्या बोला है सिधा सिधा कि दो में से एक युवा जॉब के लाइक नहीं है मारकेट के हिसाब से क्यों लाइक न फोकस सेतर है, क्रिसी है दूसरा, दूसरा है एगरिकल्चर, दूसरा हो गया एगरिकल्चर, पहला हो गया यह, तीसरा MSME हो गया, MSME चुनोतियों को कम करना, हरी तुज़ा संकरमान, यानि कि ग्रीन इनर्जी ट्रांजेशन फियर्ज से गुजर रहा है, तो हमें इनर्जी को ग्रीन के तरफ में संकरमान, ले जाना है, सिक्षा रोजगार अंतर को समाप्त करना है, फिर से उसी की बात कर रहा है, जिसकी बात मैंने भी की, कि आपकी गलती नहीं है, आपको उसी एजुकेशन सिस्टम में डाला गया था, जिसमें आपके पिता जी को डाला गया था, इतने वरसों में, 20-25 वरसों में कोई बदलाव नहीं आना चाहिए था, क्या दुनिया कहां से कहां चली गए, लेकिन आपने उसी एजुकेशन सिस्टम को, तो इसको क्या कहते हैं, कि सिक्षा और रोजगार में को हमें पांटना परेगा, कि जो रोजगार चाहिए, हम उसी के सिक्षा देंगे, इंजरिंग कॉलेज से प्लेस्मेंट क्यों होते हैं, अगर इंजरिंग कॉलेज के जो स्किल्ज सिखाये जाते हैं, वो अगर आपको सिखा दिया जाए, तो आपकी नोकरी लग जाए, कि को अपनिया तो डिगरी देखती ही नहीं आजकल, वो बीटेक बीए, एमेक कुछ नहीं देखती है, आप गूगल में भी जॉब कर सकते हैं, गूगल में वेबसाइट पर जाएंगे, तो जॉब एपलिकेसां के लिए सिंपल सा चीज रहता है, बैसलर डिगरी फ्रम एनी उनि इस पर पूरा पूरा निबंध और सवाल पूछा जा सकता है, आप से हद से ज़्यादा चर्चा में है, जलवाई परिवरतन उर्जा संकर्मन समझोता कारी समनवैसनी पर्टना, नवी करनी उर्जा मई 2.24 तक गैर जीवासम स्रोतों के अस्थापित विद्धूत उर्जा उत्पादन चमता में 45 और 4 पसंट के हिस्सेदारी रही है, उर्जा आप सकता है, भारत को उर्जा आप सकता है, वर 2.47 तक 2 से 2.5 गुना बरने का अनमान है, स्वक्ष उर्जा में निवेस, स्वक्ष उर्जा चेतर में 24 से 22 के दोरान सारे 8 लाग करोड रुपे का निवेस साकरसित किया गया है, किसमें तो ग्रीन इनर्जी में, ये आकरे धियान में रखेगा, अगर नभी करनी है, उर्जा समधित कोई सवाल आप से मेंसी एक्जामने से ने पूछा जाता है, तो वहाँ पर इसे रिफरेंस का वभ्योग कर सकते हैं, समाजी छेतर लाप जो ससक्त बनाते हैं, कल्यान का वैवितवर 28, सवितवर 24 को दोरान, सारे 12% की CGR से बढ़ा है, स्वास्त सेवा 147 करोर रुपे साथिक आईसमान भारत कार्ड जारी किये गए हैं, आवास पिछले 9 वर सो में पी-म आवास के तहत में 263 करोर आवास बनाए गए हैं, ग्रामीन बुनिय में कितना लोग होना चाहिए, और पहार में कितने लोग होने चाहिए, तो वहाँ पर सरक का निर्मान किया जाएगा, अब तो इसको और भी जादा बढ़ा दिया गया है, रोजगार और कौसल विकास, गुनबत्ता की ओर, बिरोजगारी दर 222 तेस में घटकर 32% रह गई, 22 लेकिन इस आंकरे पर कई सारे लोग सवाल खरा कर रहे हैं, कि EPFO रोजगार आखिरकार मानता किसको है, और क्या मानता है कि वो सबको रोजगार जो मिल रहा है, कितने लोग अभी बिरोजगार मार्केट में घूम रहे हैं, जरा उसको भी देखना चाहिए, अगला है युव लेकिन फिर खीक हमान लेते हैं, यह भी कोई चोटा आकरा नहीं है, महिला सरंबल भागिदारी लगातार 6 वर्सों से बढ़ रही है, वर्तमान में 37% के आसपास महिला सरंबल भागिदारी है, और जो की अच्छी है, अच्छी कंडिसन में है, लेकिन और भी ज़्यादा बर में 2.3-5 करोर लोगों का भारत सरकार का अनुमान है, और अनुमान ये भी है का अनुमान से भी जादा ना कहीं हो जाएए, गीग एकॉनमी का ताथ पर है कि जो ठेका पर या छोटे मोटे कमीशन पर काम करते हैं, जो इस्थिर जॉब नहीं होता है, पर्मानेंट नहीं होत इसके अलावा भी गीग एकॉनमी होती है, एकॉमर्स सेक्टर के अलावा भी होती है, फैक्टरियों में भी काम होती है, क्रिसी और खादे परबंधन, क्रिसी विकास इस चेतरे पिछले पांच वरसों में इस्थिर कीमतों पर 14,8% की आउसत वार्षिक बिधी दर्धर दर् है, क्रिट कार्ड जो होता है, आपके पास होगा क्रिट कार्ड, अगर है तो फिर वरवाद होने से कोई रोकी नहीं सकता है, है तो तो तोरकर फिक दीजिए, क्रिट कार्ड यूज कभी मत कीजिए, लगत लगता है उसका, क्रिट कार्ड होता है एक तरह से, कि जिसे ATM पिर आपको उसको चुकाना भी पड़ता है ते किसानों के लोन के लिए 90-99 के आसपास अगर मैं गलत हूँ तो मुझे करेक्ट कीजिएगा 98 है या 99 के आसपास में किसान क्रेट कार्ड के अभधारना लाएगे किसानों कार्ड दिया जाता है जो अपने हिसाब से उससे रिन निकाल सकते हैं उद्योग मध्यम अलगू दोनों आपर यहार आध्योगी के विकास वितवर 24 में 88.92 परसेट की आर्थिक ब्रधी को 95.5 परसेट की आध्योगी विकास दरसे समर्थन मिला है फारमसिटिकल व़स्ट च्था भारत का फारमसिटिकल बाजार जिसका वर्तमान मुल्य 50 बिलियन अमेरिकी डॉलर है अपनी मात्रा कंसार विस्ओ का तीसरा सबसे बदमार बाजार है जिसका वस्त और पर इधान निड्यात दर 2024 में 2.97 लाख करोड के तक पहुंच गिया था एलक्टोनिक्स वी निर्मान ने भारत का एलक्टोनिक्स वी निर्मान छेतर वैस्विक बाजार हिस्सेदारी का सारे 3% से थोरा सजादा है अभी अर्तमान में कोई टर्मिनलोजी आएगा तो मैं एक्स्प्लेन जरूर करूँगा बाकी ये सब फैक्ट है सेवाए विकास के अबसरों के बरहावा देना छेतर का योगदान वितवर्ष 24 में सेवा छेतर के अर्थवैस्था में 55% हिस्सेदारी रही GDP अगर 100 रुपईये का है तो 55% जो रुपईया है 55 रुपईया है वो कहां से आया है तो टर्सरी सेक्टर से आया है और इस वर्ष के दोरान सारे 7% से जादा की बिर्धी भी देखी गई है डिजिटल सेवाएं डिजिटल माधियम से दी जाने वाली सेवाओं के निरियात में वैस्विक अस्तर भारत के हिस्सेदारी दोयर 23 में बरकर 6% हो गई है दुनिया मगए कहीं पर डिजिटल अस्तर पर कोई सर्विस प्रोवाइड करवाया जाता है उसमें से हर छठा सर्विर्ज होगाüs हो वैस्विक अस्तर भारत का सेवा निरियात वितवर 22 में विस्ट के वानजिक सेवा निरियात का 44% परस्षिес था और वीतवर 24 में भारत के कुल निरियात का 44% बना हुए है इसको जरूर ध्यान में रखेगा ये इंपोर्टेंट होगा आपके लिए बिमानन दोयार 24 में कुल हवाई यातिरों के संख्या में 15% की वारसिक बिर्धी हो रही है भारत में बिमानन उद्योग जो है बहुत ही जादा बूम कर रहा है क्यों बूम कर रहा है क्योंकि भारत में लोग बिमान में अब ज़्यादा सफर कर पा रहे हैं आई भी थोरी से बड़िए है और बिमानों की कनेक्टिविटी भी भारत बड़िए है लेकिन कौलीटी अभी भी बहुत ज़्यादा खराब होता है समय पर नहीं होते हैं, खास तोर से बिहार को भी मान एक भी समय पर नहीं जाते हैं इवाने, जे भारत के इवाने जुद्योग का वितबर 32 तक 350 अरब अमेरिकी डॉलर पार कर जाने के उमीद की जा रही है इकॉमर्स का जो सेक्टर है हमारा वो 2030 तक 350 अरब अमेरिकी डॉलर को पार कर जाएगा और जैसे ऐसे इकॉमर्स बढ़ेगा तो गीग इकॉनमी भी बढ़ेगी गीग इकॉनमी भी बढ़ेगी इस स्टार्ट अप्स भारत में टेक्नलोजी संबंदी स्टार्ट अप्स दोयर 14 में लगभग में 2000 थे जो 2023 में 31,000 स्टार्ट अप हैं और इसका स्रे सबसे बढ़ा जाना चाहिए मोदी जी को मैं उनको बहुत जाद क्रिट्रिसाइजी भी करता हूँ आपको पता होगा लेकि अब युवा जो हैं जो स्किल्ड होते हैं जिनके अंदर लीडर्सिप होती है वो अपना कुछ काम करने की कोशिस करते हैं इसलिए 31,000 स्टार्ट अप हो गए हैं जो 2014 में मातर 2000 थे इसमें देश के नितित को आपको बिलकुल ही क्रेडिट देना चाहिए च्योंकि सर्वोच पद से इस सब्द को बार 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 बोला गया इस स्टार्ट अप इंडिया कारिकरम भी लाया गया इस्टेंडप इंडिया कारिकरम लाया गया जिसके द्वारा इस सीज को बरहावा भी मिला है देश में एक एको सिस्टम थियार हुआ है स्टार्ट अप का जो के सब स्टार्ट अप में ही आते हैं छोटे-छोटे हैं लेकिन अच्छा खासा कमाई कर रहे हैं कई सारे स्टार्ट अप बंद भी हुए हैं जैसे बाई जू राश्टे राजमार्क निर्मान के आस्ट रफ्तार वित बर्स 14 में 117 किलोमेटर प्रति दिन के करी में 3 गुना ब लेकर अभी भी बहुत कम खर्चा कर रही है दिखावे वाले कामों में ज्यादा खर्चा कर रही ये भी सही बात है क्योंकि जो सामाने ट्रेन जिसमें सभी लोग मैक्सम मास जो चरते हैं उस ट्रेनों में कोई खास सब्धा नहीं दिया गया है उन्हों रूट पर कोई काम नहीं किया गया है विमानन दोयर 24 में कीस हवायाटों पर नए टर्विनल इमारते चालू की गई है लोजिस्टिक में अंतराश्टि सिप्मेंट केटिकरी भारत दोयर 14 में 44 में हस्थान से 22 में हस्थान पर आ गया है अंतरिक्ष में 55 सक्री अंतरिक्ष परिसंपतियां है जिन में 16 संचार, 9 नविगेशन, 5 वेग्यानिक, 3 मौसम विग्यान, 20 पिर्थवी अवलोकन उपगरा भारत के पास में भी वर्तमान में सामिल है डिजिनल अपसानचना काफी बड़ा होता है, ये रिस्क मैंने लिया है एकानोमिक सर्वे परहाने का, परहाने दीजे, पढ़िए इसको, दो वार देख लीजेगा, आपका कल्यान हो जाएगा, पूछा जाता है यहां से, ठीक है, मुझे भी पता है, बोर्ड होते हैं, क्य 274 करोर से जारीके के दस्तावेज भी उस पर उपलब्द है, दूर संचार भारत में कुल टेली डेंसिटी, यहां से BPSC ने मेंस में सवाल पूछा था, 68 BPSC के मेंस में, कि बिहार की टेली डेंसिटी के बारे में सवाल पूछा था, कि क्यों कम है, और क्या कारण है उसका, यह सवाल पूछा था, BPSC ने गुरू, मार्ज 24 में 75,2% से भरकर, 24 में 85,97% हो गया, यानि के टेली फोन जो है, 100 जनसंख्या का अधार पर, 85,97% लगवववव में 86 लोग पास में टेली फोन और इंटरनेट का नेक्रिविटी है, इंटरनेट का घनत अर्सर 2,2% हो गया है 100 में सलगव में 69 लोग पास में इंटरनेट का कनेक्शन है अभी, अभी भी बहुत सारे ऐसे हैं जिनके पास में नहीं है, थोरा सा यह और बचा हुआ है, जलवाई परिवर्तन और भारत, जलवाई परिवर्तन के लिए वर्तमान, वैस्विक रननीती, तुर्टी पूर्ण है और सारभामी कुर्प से लागु करने की योग नहीं है, भारत सरकार का ऐसा मानना है, पस्यम का दिश्ट को सामानने की जर यानि अतिधिक खपत को समधान नहीं निकालना चाहता है, बलकि अतिधिक खपत को हासिल करने के दूसरे विकल्ब को चुलना चाहता है, भारत कह कि 90 किलो कर दो जो कि पस्तिम कहता है कि चावल कहीं और से ढूंट कर लाओ अगर एक खेद खराब हो रहा है तो यह दोनों में मुल बार्त Jape संस्कृति को एहमद दी जाती है अमेरिका में पर परसन के हिसाब से अगर कंजम्शन देखेंगे आप और कार्बन फूट्प्रिंट देखेंगे तो वेस्टरन कंट्रीज का और जो अरेवियन कंट्रीज है और अमेरिकन कंट्रीज है वहाँ पर बहुत ही जादा है पर परसन के हिषाब से वो लोग उससे जादा अमेरिका का लोग खफब कर देते है 33 करोर में तो अब समझ जाएए कि केथना जादा अंतर है यहाँ पर कई पीडियो बाले पारंपरिक परिवारों पर और से सततावास की मार्ग प्रसस्त मिलेगा मिसन लाइफ वगरे की भारत सब्सकार बाचित करते आई है प्रमुक्ष शुनौती की बात की गई है अनुसासित समधान क्या है तो प्रमुक्ष शुनौती है वैस्वी प्रतिकूल प्रसितियों और एफडियाई विक्सी देसों ब्याजदरों उच्च ब्याजदरों कारण एफडियाई की समभावने बहुत आसा जनक नहीं है इसलिए फडियाई भी कम हो रहा है धीरे धीरे चीन पर निर्भरता भी बिमारी बहुत ज़्यादा बनी हुई है भूर आयंतिक और निस्तिताएं भी है जैसे इसराइल हमास को लेकर है लाल सागर को लेकर है उसके अलावा रूसी उक्रेयन को लेकर भी कुछ भूर आजनितिक चिनताएं है चीन पर निर्भरता बहुत ज़्यादा है AI का खत्रा जोससे मार्केट कैसे प्रभावित होगा यह अभी तक नहीं पता चल पाया है निजी निवेस में भी कमी देखी गई है रोजगार सम्मंदी अनिवारिता भी हमारे हैं पर कम देखी गई है रोजगार सम्मंदी अच गुनबता वाले और समय बद आकरोई कमी है यह कम प्रभावी सरम बाजार के बिसले सौन नीती निर्माने बाढ़ा डालते है भारत सकार ने बहुती बहुत चौकाने वाला बात तब बताया जब उन्होंने बताया कि रोजगार सम्मंदी अ majesty उनके पास में समखर रूप से मEMAँजूद नहीं है बिल्कुँ सई सुन रहे हैं आप उनके पास में हर चीज है प्रजिदि जो होना चाहिए होई नहीं है रोजगार सम्मंदी अगरा गायव है ऐसा कहा है उन्होंने कि हमारे पास सारे के सारे आंकरे नहीं है और संगटी छेदर के आंकरे भी नहीं है भारत सेकार के पास में जो कि होना चाहिए दोहरे 11 के बाद पॉपलेशन का सेंसस भी नहीं हुआ है भारत में जो कि होना चाहिए तब परमावर्शक हो गया है आपको एक चीज़ और नहीं समझाता हूँ भारसकार ने जो बिरोजगारी का और अलग अलग जो आपको आंक्रे दिये हैं उस सब 2011 के आधार पर दे रही है जबकि 2011 के तुल्ला में भारत के पॉपुलेशन कम से कम 20-21 करोर ब भी एक बहुत बड़ी चुनाती देखी जा रही है बरते कारेबल को समाज़ित करने के लिए भारते अर्थ वेस्थाम 230 तक गैर क्रिसी छेतर में प्रतिवर्स लगवावर्शन 8-5 मिलियन नौकरी प्रदान की जाएंगी मतलब 78 लाख के करीम में नौकरी प्रदान की जाए हैं आपके पास आपके साथ भी ऐसा होता है क्या सोसल मेडिया बहुँ जादा चलाते हैं स्क्रीन टाइम बहुँ जादा है कुछ भी खा लेते हैं जो मिला सब भकोर लिया इस तरह का जीवन सैली है तो उससे आपको नुकसान हो रहा है अनुसासी समाधान नीजी छेतरो द सर्वे के कॉर्डिंग और समस्या भी बताया है मैंने पूरा का पूरा एकॉनमिक सर्वे का ओभर व्यू दिया है इसको याद रखिएगा बहुत ही जादा इंपॉटेंट है आपके लिए दुवारा देख लीजेगा अपने सब्दों में अच्छे से एक्स्प्लेन करने को आरिज कर दिया और इस समंद में राज्य के सकती के पुना पुछ्टी कर दी है नौ नया अधिस वे पीठ द्वारा दिये कि इस निरने से असपस्ट हो गया कि खनीज रॉयल्टी पर संसद और राज्यों के पास में कितना अधिकार होगा आठ इस टू वन का दिया है एक न सेंटर के पक्ष में सरवोच नया ने क्या निरने दिया वारस नाइनीज निरने सुनाए कि खान वो खनीज विकास बिनमे अधिनिया मुने सो संतावन संग सुची प्रविश्टी चोवन के तहत में खनन बिनमे पकेंद्र के प्राथिमी का दिकार है राज्यों के वाल रॉ 24 में 5 नायद ही 100 पीछ ने 1999 के इस निरने में मुदरन संबनी तूटी का सुझाओ दिया इसमें संकेत दिया कि रॉयल्टी कोई कर रही है इसके परिणाम सुरू मौजूदा 9 नायद ही 100 पीछ ने इस निरने की समिक्षा की है वर्स 1999 के निरने को खारिज किया सर्वोच नेले की नौ नयादी सो पीठन निरनाय सुनाय का 1999 का निरनाय गलत था इसमें खनीजों पर रॉयल्टी को MMDRA 1957 के तहत करकर रूपे पंजिकरित किया गया था अब इसी को हम लोग देखने वाले हैं MMDRA को देखने वाले हैं राज्य बनाम केंद्रे प्राधिकरन वर्तमान में राज्यों को सुप्रीम कोर्ट अब इंडिया ने बोला है कि आप कर वसूल कर सकते हैं कहां से तो माइन वगरह से नियालेन इस पर तरक जोर दिया कि खनीज अधिकारों पर कर अडिकारों के सकती पूरी तरसे राज्यों के पास में है जबकि संसद केवल खनीज विकास बाधाओं को रोकने के लिए सीमा बताय कर सकती है इस नेड़ने मसपष्ट किया गया कि संसद को समिधान के सुची दो के परविष्ट पचास कंतरगत खनीज अधिकारों पर कर लगाने का अधिकार नहीं है जो राज्यों के सकति उगनियांतीत करती है तिथा यह कर नहीं बलकि प्रतिबंद लगाने तक सिमित है संसद राज्यों के खनीज अधिकार पर करारों पन तरीके पर प्रतिबंद लगा सकती है लेकिन वो सीधे कर नहीं लगा सकती ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि यह सुनिसित किया जा सके कि खनीज भी कहा से बाधा नो आए यानि की संसद रोक लगा सकती है लेकिन कर नहीं लगा सकती ही कर केवल और केवल राज्य सरकार ही लगाएंगे और अमती पूर्ण राई चेताबनी दीगई के राज्यों को खनी जादिकार पर करारोपन के अर्मती देने से सुची दो के परवेश्ट उन्चास कंतरगत भूमी भवनों पर भी करारोपन का प्रयास किया जा सकता है जिसे संगिय प्रनाली ध्वस्त हो जाएगी और खनी जमूले निर्धारन विकास में एक रूपता समाप्त हो जाएगी ये भी एक शुनौती भी इसमें देखी जा रही है परिणाम सुरूप राज्य पुन्हा खनी जो पर करारोपन सुरू कर देंगे जिसे कानूनी और निस्चिता के स्थितूदपन होगी भारत में धातू विकास सहित अने प्रतिकूल आर्थिक परिणाम सामने आएंगे दरसल में है क्या बरी बरी जो कंपनियां है पी एस्यू वो भारत सरकार के पास में है और जो खान बगर हैं उन पर कर लगाने सकती राज्यों के पास में चली जाएगी इससे क्या होगा दाम अलग हो जाएंगे इसका और अलग अलग प्रकार के उस पर कर लगाये जा सकते हैं जिससे एक और निस्चिता के स्थिती भी बन सकती है खनीज मुलिन रिधारन विकास हितुम एक रूपता सुनिसित करने के तथा राज जो खनीज अधिकारों पर कायाड़ोपन से रोकने के लिए संसत को हस्तक छेप करना होगा रॉयल्टी और टेक्स में क्या अंतर है दोहरकीस भारत के सर्वोचनेल ने रॉयल्टी और कर के बीच के अंतर को रिखांकित किया जब कि कर क्या होता है या करदाता को दिये कि किसी भी से इस लाव कर संदर में बीना एक वैधानिक सक्ती के तहत लगाया जाता है कर और रॉयल्टी फर्क होता है ये भी सुप्रीम कोट ने समझा दिया था और बोला था कि कर कर होता है रॉयल्टी रॉयल्टी होता है रोयल्टी जैसे आपने सुना होगा कि रोयल्टी मांगा है किसी एक्टर ने एक्टरिस ने उनकी आवाज को इस्तेमाल किया गया उनके द्रिस को उनके चित्रों को इस्तेमाल किया गया तो ये सब चीजें उसी में आती हैं रोयल्टी में वो कर में नहीं आएंगा उदारन के लिए निया एला ने हिंगूर रामपूर कॉल कंपनी लिम्टेड बनाम उडिसा राज उने सुएकसर पस्षी मंगला राज बनाम कोशो राम इंडस्टी लिम्टेड दुहर चार अने कई मामलब संदर्व देती यह अस्थापित किया कि रॉयल्टी प्रत्यक्ष ल रॉयल्टी के विप्रीत करों से कोई लेना देना विवस्था का सामिल नहीं होता है बुगतान निवारे हैं या किसी विसेस आधिकार या लाव से जुरा हुआ नहीं होता है अब जो एक्ट था 1957 का वो क्या था या भारत में खनान चेत्र को नियंतित करने वाले के महतफुन कानून है आजादी के परसाथ इसको बनाया गया था खनी चेत्र उभरती जरूरतों चुनोतियों गुजागर करने के लिए इस रधियां में कई संसोधन किये गए ताकि रा आमी पधती आवटन पार्दसिता बरहने के लिए खनीज रियायतों के अनिवार नीवार निलामी कर दिया गया जीला खनीज फाउंडेशन बनाया गया राश्टे खनीज अनिविशन ट्रस्ट बनाया गया अवैद खनन के लिए दंड भी इसमें लाउ किये गया था दोयर 15 संद्रा के परसाद से। जिसके लिए सरकार के दोरा मोल रूप से खनीज ब्लोक आवंटित किया गया है मालेजे रिलाइंस ने किसी खनीज के खान को लिया वहां सो तेल निकाल रही है अपनी ज़रुरत को पूरा करने के बाद 50% तेल वो मार्केट में बेच सकती है मर्चेंट खादियानों का संचालन खूले बाजार विक्री के लिए खनीजो के उतपादन करने के लिए किया जाता है निकाले का एक खनीजो के विभिन खरीदार बेचा जाता है जिनमें से उद्ध्योग भी सामイल है जिनके पास अपनी खा दियाने नहीं होती है 2223 में से संसोधन किया गया और इसका उदेशी यही रखा गया था कि महिदपून खानन अगर है कोई चीज में तो उसमें अलग-अलग कंपनियों के दुनिया के अलग-अलग कंपनियों को भी सामिल किया जाए अभी जो हाल में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है उसके तहट ये कर दिया है कि राज्यों कोई अधिकार होगा कि वो यहां से कर की वसूली कर सकते हैं इसको जरूर धियान में रखेगा जो अलग-अलग अक्ट मैंने परहाया उसको धियान में रखेगा इतने सारे संसोधन को धियान में रखने का आप सकता नहीं है आपको जो एक्ट था उसको धियान में रखेगा प्रावधान उसके मैंने आपको परहाये है वरतमान के फैसला भी परहाया है एकॉनमिक सर्वे भी परहाया है थैंक्यू सो मच आप सभी का